तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस सिक्स सेमेस्टर के यानी कि बी ए छठे सेमेस्टर के जियोग्राफी यानी कि भूगोल के द्वितीय प्रश्न पत्र यानी कि सेकेंड पेपर के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ लगी हुई हैं जियोग्राफी यानी कि भूगोल की और द्वितीय प्रश्न पत्र की परीक्षा होने वाली है, उनके लिए वीडियो जरूरी देखना है क्योंकि इसमें काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और आपको महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर बताएंगे और साथ साथ में आपको पीडीएफ भी देंगे। तो कंप्लीट वीडियो को जरिए देखेंगे तो आपको हेल्प बहुत मिलेगी, ठीक है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है कि नवनिश्चयवाद क्या है, नवनिश्चयवाद के बारे में बताइए। तो चलिए जानते हैं नवनिश्चयवाद के बारे में, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो उत्तर लिखना है कि वर्तमान समय में मतलब कि इस समय करंट समय में भूगोलवेत्ता मतलब कि जो भूगोल के क्षेत्र में कार्य करते हैं विद्वान जो होते हैं, ठीक है। तो भूगोलवेत्ता जिस विचारधारा को मानते हैं वह नवनिश्चयवाद की है। वहीं पर एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है ग्रिफिथ टेलर ने इसे वैज्ञानिक निश्चयवाद या रोको और जाओ निश्चयवाद बताया है। मतलब वर्तमान समय में भूगोलवेत्ता यानी कि जो प्रमुख विद्वान हैं, जिस विचारधारा जो भी विचारधारा को ये मानते हैं उस चीज़ को हम निश्चयवाद कह सकते हैं या फिर नवनिश्चयवाद कह सकते हैं। इस प्रकार इन्होंने परिभाषा बताई है, ठीक है। नवनिश्चयवाद की मान्यता है कि ना तो प्रकृति का ही मनुष्य पर पूरा नियंत्रण है और ना ही मनुष्य ही प्रकृति का विजेता है। दोनों एक दूसरे से क्रियात्मक संबंध है, मतलब एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, एक दूसरे से क्रिया करते हैं, मतलब कि भाई एक दूसरे का बहुत ही गहरा रिलेशन कह सकते हैं, ठीक है। हर कोई हर चीज़ प्रकृति नहीं कर सकता, ना हर चीज़ मानव कर सकता, तो दोनों का कम्युनिकेशन है। वही बताया जा रहा है कि दोनों एक दूसरे से क्रियात्मक संबंध है, मतलब कि प्रोसेस जो होता है, ठीक है, उसका संबंध है। मानव उन्नत के लिए आवश्यक है कि मनुष्य प्रकृति का सहयोग प्राप्त करे, यही नवनिश्चयवाद है। मतलब मानव का उन्नत तभी हो सकता है जब वो मनुष्य, ठीक है, प्रकृति का सहयोग प्राप्त करे, मतलब उनकी मदद ले, उनके दिए गए दिशा निर्देश पे कार्य करे। दिशा निर्देश का मतलब जो सिस्टम बनाया गया है उसी के हिसाब से चले, ठीक है, रिस्पेक्ट करे भगवान की, प्रकृति की और उनका नियम कानून जो उनका पालन करे, ठीक है, तो उसको कहेंगे नवनिश्चयवाद। तो आप इस प्रकार परिभाषा लिखेंगे। अब अगला प्रश्न है कि क्रमबद्ध भूगोल क्या है, यानी कि क्रमबद्ध का मतलब हो गया कि स्टेप बाय स्टेप, एक सीरियल वाइज जियोग्राफी, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि इस उपागम में भूगोल के विभिन्न उपकरणों का जैसे भू आकृतिक, जलवायु, मिट्टियाँ, वनस्पति, जंतु जगत, खनिज पदार्थ, जनसंख्या, आर्थिक व्यवसाय, कृषि उद्योग, परिवहन, व्यापार आदि का अध्ययन समस्त पृथ्वी भर के लिए होता है, ठीक है। इसमें प्रत्येक प्रकरण या तत्व का या तत्व सम्मिश्रण का विश्लेषण होता है और संसार में उसके वितरण के क्षेत्रों या प्रदेशों का सीमांकन किया जाता है, ठीक है। संक्षेप में क्रमबद्ध वर्गीकरण की रीत में प्रत्येक भौगोलिक तत्व का तत्व सम्मिश्रित के गुणों और विशेषताओं का विश्लेषण होता है तथा संसार में उसके वितरण के प्रदेश भी समझाए जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है, भूगोल भूगोल के विभिन्न उपकरण हैं। भूगोल का मतलब आप लोग समझते हैं भूगोल, ठीक है। तो भू भू का मतलब हो गया ज़मीन, ठीक है, यानी कि पृथ्वी, ठीक है, और गोल का मतलब हो गया कि पृथ्वी गोल है, ठीक है। तो भूगोल मतलब पृथ्वी गोल है, तो पृथ्वी की ऊपरी सतह में जितने भी पठार, ठीक है, पहाड़ है, नदी है, समुद्र है, झीलें हैं, ठीक है, झाड़ियाँ, इन सबको क्या कहा जाएगा? क्या कहा जाएगा? इन सबको कहा जाएगा पृथ्वी की सतह पर जितने भी ये तत्व सम्मिलित हैं इनको ही हम भूगोल कहेंगे, ठीक है। तो वही यहाँ पर बताया गया है कि भूगोल के प्रमुख उपकरण हैं जलवायु, वनस्पति, मिट्टी, खनिज पदार्थ, जनसंख्या, ये सब हैं, ठीक है। तो ये सब स्टेप बाय स्टेप है, क्रमबद्ध तरीके पे। तो इस प्रकार इसकी परिभाषा लिखेंगे। अगला कि संभववाद के बारे में बताइए। तो उत्तर लिखेंगे कि संभववाद के संस्थापक वाइडल डी लोब्लॉस थे। संभववाद के फादर जो थे उनका नाम था वाइडल डी लोब्लॉस, ठीक है। संभववाद के अनुसार प्रकृति मनुष्य के सामने कई संभावनाएं रखती है, जिसमें मनुष्य अपनी आवश्यकता ज़रूरत के अनुसार चयन करता है और उसका उपयोग करता है। भाई हमको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो उसको हम सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद उसका उपयोग करेंगे हम, ठीक है। जैसे कि बहुत सारी बाइकें हैं तो हमको जो पसंद आएगी उसको खरीदेंगे, खरीदने के बाद उसको हम चलाएंगे, उसको उपयोग करेंगे, बस सिंपल सी मतलब। अगला कि संभववादियों के अनुसार पृथ्वी, वातावरण और उसका प्रभाव नहीं बल्कि मनुष्य का कार्य ही आरंभ बिंदु है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण ही चयन की स्वतंत्रता, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है चयन की स्वतंत्रता, जिसको फ्लेट की है उसका फ्रीडम, स्वतंत्र, ठीक है, वो चीज़ होती है। संभववाद को विकसित करने में जीन ब्रून्स और डिमांजिया ने भी महत्वपूर्ण कार्य किया है, ये प्रमुख विद्वान हैं, ठीक है। संभववाद में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, तो वही बताया गया है कि महत्वपूर्ण कार्य रहा है, ठीक है। हृदय स्थल सिद्धांत ये कम इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है, आप पढ़ भी सकते हैं। जो महत्वपूर्ण प्रश्न है द्वैतवाद के बारे में, तो द्वैतवाद के बारे में जानते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, महत्वपूर्ण साबित होगा आपकी परीक्षा के लिए। तो द्वैतवाद से अभिप्राय किसी विज्ञान या विषय विशेष को दो प्रकार के दृष्टिकोण से देखते हुए उसकी प्रधान शाखाओं अथवा उपागमों को ही संपूर्ण विषय मानकर विषय को दो भागों या दो अर्ध को में बांटना वास्तव में इस आधार पर भूगोल का दो अर्धकों में विभाजन या बंटवारा विद्वानों के मस्तिष्क का अंतर्द्वंद्व ही कहा जाना चाहिए। भूगोल के वास्तविक विषय क्षेत्र में चिंतन में इस आधार पर इसका प्रभाव आज भी नकारात्मक ही माना गया है। अतएव कहा गया है कि भूगोल का दो भागों में विभाजन मिथ्या है। तो कहने का मतलब ये है, द्वैतवाद का मतलब ये है कि विज्ञान किसी विज्ञान या विषय कोई सब्जेक्ट है उसके दो प्रकार के दृष्टिकोण, मतलब कि दो नज़रिए से देखना। दृष्टिकोण का मतलब ये हो गया कि किसी चीज़ को हम भाई एक गलत निगाह पे कोई चीज़ देखते हैं तो एक हम सही निगाह पे देखते हैं, ठीक है, वही बात है यहाँ पर। तो दो प्रकार के दृष्टिकोण से देखते हुए उसकी प्रधान शाखाओं, मतलब कि उसमें क्या क्वालिटी है, क्या प्रधान है, क्या मुख्य है, अथवा उसमें उका उपागम क्या है, ठीक है, तो उस सभी संपूर्ण विषय को मानकर विषय को दो अर्धभागों में बांटना, मतलब कि क्या गलत है क्या सही है। भाई कोई चीज़ होती है तो अब दो नज़र से देखते हैं, बोलते हैं कि हाँ सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, हाँ ये इंसान गलत भी है ये सही भी हो सकता है। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है। तो उसी को संपूर्ण विषय मानकर उसको दो अर्धकों में बांटना ही द्वैतवाद होता है, ठीक है। उसके बाद अगला भी महत्वपूर्ण प्रश्न है पुनर्जागरण काल, जो कि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। तो उत्तर लिखेंगे कि यूरोप में पूर्व मध्य युग का उत्तरार्ध काल बारहवीं बारहवीं से पंद्रहवीं सदी जिसको बोलते हैं, ठीक है। यूरोप में पूर्व मध्य युग का उत्तरार्ध काल या फिर आप कह सकते हैं बारहवीं से पंद्रहवीं सदी भौगोलिक विकास के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। इस समय इसका विकास, उस समय इसका विकास बहुत तगड़े से हुआ था और इस काल को भूगोल का पुनर्जागरण भी, मतलब कि इस काल को भूगोल का पुनर्जागरण काल भी कहा जाता है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, छोटा सा प्रश्न है, महत्वपूर्ण है, इसके बारे में आप और भी डिटेल में तैयार कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया कि निम्न में से टिप्पणी लिखिए, मतलब कि जो प्रमुख विद्वान है हेरोडोटस और प्लेटो, इनके बारे में आपको टिप्पणी लिखना है, ठीक है। तो हेरोडोटस के बारे में लिखना कि ये कौन है, इनके बारे में लिखिए, फिर प्लेटो के बारे में, जो कि दोनों प्रमुख प्रश्न हैं। तो पहले हेरोडोटस के बारे में जानते हैं। तो उत्तर लिखेंगे हेरोडोटस जो कि प्रमुख इतिहासकार थे और इन्हें इतिहास का पिता यानी कि फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता था। किसको? हेरोडोटस को फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और ये जो उपाधि है, ये जो बात है, प्रमुख विद्वान है जिन्होंने इनको दी है, उनका नाम है सिसरो ने इनको उपाधि दी है कि आप हिस्ट्री ऑफ फादर हैं या फिर फादर ऑफ हिस्ट्री हैं, ठीक है। तो तभी से इनको इससे संबोधित किया जाने लगा कि फादर ऑफ हिस्ट्री हैं। हेरोडोटस का जो जन्म है हेलिकार्नेसस में पाँचवीं सदी ईसा पूर्व में हुआ था, लेकिन मुख्यतः वह हेलेनिक संस्कृत के केंद्र एथेंस नगर में रहे। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक हिस्ट्री या हिस्टोरी, ठीक है, हिस्ट्री या हिस्टोरियाई है। इसमें इन्होंने यूनानी पारसियाई युद्धों, ग्रीक पर्सियान वर्षों का वितरण प्रस्तुत किया है। इसी पुस्तक में इनके भौगोलिक वितरण भी शामिल हैं। स्वयं हेरोडोटस ने पश्चिम में इटली की यात्रा और पूर्व में मारमरा तथा बासपोरस जलसंधियों से होकर युगजाइन सागर, काला जिसको सागर बोलते हैं, पार करते हुए रूसी स्टेप प्रदेश तक पहुँचे। पूर्व की ओर वह पर्सियान साम्राज्य में पहुँचे और दक्षिण की ओर उन्होंने मिस्र की यात्राएँ कई बार की। हेरोडोटस प्रथम भूगोलवेत्ता थे जिन्होंने कैस्पियन सागर को आंतरिक सागर माना है। इनसे पहले एनेक एनेक जी मेंडर और हेकेटियस ने इसे बाहरी विशाल समुद्र से जुड़ा माना था। तो इस प्रकार लिखेंगे इनका परिचय, उनके बारे में महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे। और अब प्लेटो के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो प्लेटो प्राचीन यूनान के महान दार्शनिक थे। वे निगम, ठीक है, निगमनात्मक तर्क पद्धति के प्रेरणा, प्रेरणता थे प्रेरणता थे और उनका मानना थे कि पार्थिव चीज़ या फिर पार्थिव चीज़ें एक आदर्श प्रत्यय जगत की खराब नकल, यानी जिसको कापी बोलते हैं, ये मात्र है। प्लेटो ने प्राचीन यूनानी शहर एटिका की उर्वर मृदा यानी मिट्टी के क्षरण का विवरण प्रस्तुत किया और व्याख्या की कि इस तरह चीज़ें अपने आदर्श रूप से विकृत हो जाती हैं। प्लेटो ने अटलांटिस की कथा के बारे में बताया कि प्राचीन यूनानी सभ्यता पर किसी पश्चिमी अधिक विकसित सभ्यता द्वारा आक्रमण किया गया था। यूनानी सेना की विजय हुई और इसके ठीक बाद आक्रमणकारियों का मूल स्थान एक भयावह भूकंप में समुद्र में डूब गया। तो इस प्रकार लिखेंगे प्लेटो के बारे में। बाकी इसमें और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं और उसके उत्तर हैं, ठीक है। और ये पूरी पूरी पीडीएफ हम आपको देने वाले हैं। समय आप सभी के पास ज़्यादा है नहीं, मैं सोच रहा हूँ कि पूरी पूरी पीडीएफ आपको दे दें तो आप अपने मोबाइल में ये पीडीएफ ओपन करके जब आपको समय मिलता रहे तो पढ़ते रहें क्वेश्चन और तैयार करते रहें। तो ये पीडीएफ आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम व्हाट्सअप का लिंक दिया गया है, तो दोनों से ज्वाइन होने के बाद आप व्हाट्सअप से ज्वाइन हो जाइएगा और वहाँ पर आपको एक नीले कलर से एडमिन का ऑप्शन दिखेगा नीचे, जहाँ पर चैट किया जाता है, ठीक है। आप मैसेज ग्रुप में नहीं कर सकते, तो वहाँ पर एडमिन लिखा होगा नीले कलर से, उस पर जैसे क्लिक करेंगे आपको हमारा नंबर शो होगा चैटिंग करने के लिए, तो उस पर लिख दीजिएगा सर हमें B A six semester geography second paper की पीडीएफ चाहिए क्वेश्चन आंसर की। जैसे आप इतना बोलेंगे हम आपको सेंड कर देंगे, तो आप लोग उसको डाउनलोड करके तैयारी करिएगा। बाकी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए, और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।